जै शानी देर प्रिय भक्त करो मैं गुरु मारुक्मनी आप सभी का स्वागत करती हूँ हमारे आज के इस कारिक्रम में कैसे हैं आप लोग अगर आज आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो मैं समझ सकती हूँ कि कहीं न कहीं आप परिशान है कर्जों के बोज से दवे हुए हैं पाइनाइचली आपको समस्या हूँ रही है धन सही से संचे नहीं कर पा रहे हैं और कर्जे अपने उदार नहीं पा रहे हैं तो इस कारण आप परिशान हैं लेकिन आप बिल्कुल भी चिंता ना करें, आपकी गुरुमा आपकी साथ है, तो अवस्य ही हम लोग लिल करके सभी गर्जों से मुक्ती पालें, आज मैं आपको वही उपाय बताने जा रहे हूँ, वही प्रियोग बताने जा रहे हूँ, जिसको करके आप अपने घर्जों से मुक्त हो सकते हैं जो आपने लोल ले रखा है जिसके कारण आप परिशान रहते हैं रातों की नींद आपकी उड़ गई है जो आप अंदरी अंदर जो चिंता आपको खाय जा रही है कि इतना धन हम कैसे चुकाएंगे उसके विए मैं आपको एक ऐसा उपाई बताने जा रही हूँ जिससे अवश्य ही और शेग रही आप इस करजे के बोज से मुक्त हो पाई तो अंदर तक इस वीडियो को आप अवश्य ही देखे अगर आपने हमारी चैनल गुरु रजनी शुशी जी अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसे अभी सब्सक्राइब करें और जो सब्सक्राइब पेज पर जाकर के और चैनल पेज पर जाकर के बेल का आइकन घंटी का आइकन जरूर दबाएं ताकि हर वीडियो अप्लोड होते ही आपको उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए और हमारी चैनल पर आप सभी लोगों की जिक्यासा के लिए डेली का राशी पल भी दिया जाता है जो कि बहुत ही सतीक होता है और आपको बहुत ही सूट करेगा तो अपनी राशी के अनुसार स्वामी राज रिशी जी की बाणी में सुभे सुभे आप राशी पल देखना ना भूले और अपने दिन का प्रारव उस राशी पल से अवशी ही करें दस्वी एवं भारवी पास 15 से 25 साल तक की लड़कियों के लिए शनी पीट मंदिर 38 पटा 18 इस पटेल लगर नई दिली में गुरु रजनी शिशी जी और गुरुमा रुक्मनी चीतवारा फ्री कंप्यूटर डिप्लोमा कोर्स कराया जाता है जहां सभी लड़कियों को मल्ती मीडिया, वेब डिजाइनिंग और ग्राफिक डिजाइनिंग का फ्री दो साल एवं तीन साल का डिप्लोमा कोर्स पूरे दिन सिखाया जाता है जिसकी कीमत मार्किट में 5 लाख रुपे तक है लड़कियों को हर महीने हमारे मंदिर की ओर से स्कॉलर्शिप भी दी जाती है ताकि लड़कियां अपने पैरों पर खड़ी हो सके और एक सम्मान जलक नौकरी पा सके एड्मिशन्स के लिए संपर्थ करें कुरुमा रुप्मनी जी चलिए बात करते हैं हम आज के उपाई के बारे में अगर आपकी राशी कुम राशी है तो आपने कर्जों से मुखनी के लिए कौन सा उपाई करना है मैं आपको वह बताने जा रही हूँ आप उसे नोट करें और अवश्य ही से जीवन में प्रेयोग करें लिष्चे जाने अगर श्रद्धा और विश्वास से आप इस उपाई को करेंगे तो कितना भी बड़े से बड़ा गर्जा हो वो शीगर ता शीगर उदरने लगेगा इस उपाई को करने के लिए मैं आपको दो चीज़े बताने वाले हूँ सबसे पहले तो हम वो मंत्र वो चमतकारी मंत्र जानेगे जिसको प्रेयोग करने से हमारा जो रिण है हमारा जो कर्ज है वो शीगर ही उदरने लगता है और साथ ही मैं आपको एक मूर्ती बताने जा रहे हूँ जिसे आपने अपने घर में नौर्थ इस डारेक्शन में रखना है ताकि आपके अंदर फिर से confidence आए आप आप में विश्वास से भरे हो और बड़े से बड़ा कर्जा अपनी जीवन का चुट्कियों में उदा सके इस उपाय को आपने बुद्वार के दिन करना है बुद्वार को मूर्ती अपने घर में लाए नौर्थ इस डारेक्शन में उसे स्थापित करें इस यंत्र को आपने इस प्रकार से बनाना है इसे बना करके भी उत्वार के दिने से स्थापित करें अब जो मैं आपको मंत्र बतानी जा रही हूं इसका 108 वार आपने उच्चारिन करना है मंत्र इस प्रकार से हैं आप नूट कर लें साथ ही गनेश्ची की एक ऐसा फूटू जिसमें माता सरस्वति माता लक्ष्मी इवं गनेश्ची तीनों ही हो उसे भी आप अपने घर के मंदिर में स्थापित करें और यह जो मंत्र मैंने आपको बताया है इस मंत्र को 108 बार आपने देली नियमित रूप से जपना है और तब तक जपते रहें जब तक आप पूरी तरीके से आपका रिण समाप्त नहीं हो जाता एक रुपया भी जब तक आपके उपर करजा है आप इस मंत्र को करते रहें भगवान श्री गनीश अवश्य ही शीग ही आपका करजा आपसे दूर करेंगे और पूरे ही करजे से आप मुक्त हो सके ऐसी मूर्ति को लगाने से आपके अंदर कॉन्फिडेंस आएगा आत्मिक बल और शक्ति बढ़ेगी और जब तक कि आप अपना करजा पूरी तरीके से चुकान ही लेते हैं आप नीडर होकर ब अपना जीवन काटते हैं बहुत से ऐसे लोग हमारे पास आते हैं और अपनी परिस्टियां हमें बताते ही लेकिन मैं आप सभी को हमीशा भगत्य की शक्ति सिखाती हूं भगत्य में बहुत शक्ति होती है जब सच्छे मन से भक्त ईश्वर को पुकारता है भगवान किसी भ भक्ति और त्रिण होगी आंद्रप्रदेश में एक ह्यक्ति ने जन्म लिया नाम था उनका गोपन्न गोपन्ना उनका पूरा परिवार ही भक्ति रस में टूबा हुआ था वो सभी लोग भगवान का यश्गान करते रहते थे जब उम्र गोपन्ना की बड़ी हुई तो उनके मामा श्री ने उनकी जो नौकरी थी उनके जो काम था वो वहां उस समय जो ताना शाह राज किया करते थे अब्दुल हसन ताना शाह, उनके गर्बार में उन्होंने गुहार लगाई और गोपन्ना को वही पर नौकरी दिलवा दिए, अब्दुल हसन ताना शाह ने उनको तहसीलदार न्युक्त किया और उनकी न्युक्ती की कि गाउ गाउ जाकर के उन्होंने खिसानों से कर्वसूल गोपना अपनी कार्य से बहुत ही प्रसंद थे और अपनी भगवान की भक्ति के साथ क्योंकि उनका तो शुरू से जो तार जुड़ा था वो राम से जुड़ा था वो राम भक्ति के साथ साथ राज्य भक्ति भी करने लगे। वो अपना काम बहुत ही कुशल्टा थे कर रहे थे कि कि एक दिन वूं भद राचल पहुंचे भद राचल में उन्हें बताया गया कि एक बहुत प्राचीन श्री-राम का मदिर है और और जाकर के उन्होंने धगवाश्री राम की दर्शन किये, मंदिर की दर्शन किये, लेकिन देखा तो मंदिर बहुत ही जर जर बहुत बुरी अवस्था में था, उन्होंने पूछा लोगों से कि मंदिर के ऐसी अवस्था क्यों है, ये तो इतना प्राचीन मंदिर है, इतनी इसके मान देता है तो लोगों ने बताया कि यहां आसपास सब किसान रहते हैं और किसी के पास इतना धन एक साथ नहीं है कि मंदिर में लगा सके इसका जीनुद्धार कर सके गोपन्ना ने काफी सोचा और सोचने के बाद उन्होंने ये जिम्मा लिया कि इस मंदिर का जीनुद्धार में कराऊँगा फिर से इसे एक अच्छी और सुन्दर स्थान बनाऊँगा वो तहसीलदार थे गाउं गाउं जाते वो गाउं गाउं से लोगों के चंदा इखटा करके उन्होंने मंदिर का कारे शुरू किया देश के अलग-अलग प्रांटों से शिल्पी शिल्पकार मजदूर इत्यादी आये और मंदिर का काम जोरो शुरों पर चलने लगा लेकिन मंदिर का कार्य अभी पूरा नहीं हो पाया था कि जितना भी चलना वो इखटा कर सके वो समाक्त हो गया अग और धन की आवशकता थी जो मजदूर काम कर रहे थे जो शिल्पकार थे उन्हों को भी धन मिल नहीं रहा था और वो भी एक एक करके छोड़के जाने लगे वहां केसर ही किसानों ने गोपन्ना से बात कि उनसे कहा कि आप ही इसमें कुछ साहिता करें गोपन्ना ने कहा मै इसमें कितनी साहिता कर सकता हूँ उन्होंने किसानों ने उनसे विवेजन किया कि आप नहीं दा रहे हैं आप कर्वसूली करते हैं क्या आप ऐसा नहीं कर सकते कि हम ताना शाह के कोश्च से कुछ धन कर्ज ले ले लेते हैं उधार ले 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 लेते हैं और जैसे हमारी फसल कटे कि हम सूच समित आपको वो सारा धन वापस करते हैं गोपन्ना ने काफी सोचा फिर वो इस बात के लिए तैयार हो गए अपनी जिम्मेदारी पे उन्हों किसानों को मंदिर के लिए दहन प्रदान किया लेकिन दुर्भा के वर्ष पसल अच्छी ना हो सकी किसान करजा ना चुका सके बात अब्दुल हसन ताना शाह पर पहुंचे गोपन्ना को बंधी बनाया गया गोपन्ना ने कहा मुझे पूर्ण विश्वास है लोग अवश्य ह भगवान पर इतना ही विश्वास है तो ऐसा करो जब तक की तिरा सारा धन जो की एक लाक रुपे उस जमाने में 1620 के जमाने में हुआ करता था एक लाक रुपे और उसका पूरा सूर मिल नहीं जाता तब तक तुम कैद खाने में कैद रहोगे उसे बंदी बना लिया गया और गोपन्ना वही श्री राम की भक्ति करने रहा रोजाना ही प्रभुष्री राम की भक्ति करते कोई नहीं नहीं कविता बनाते भगवान की भजन गाते और उनका समर्ण करते रहे सानों से सानों गुजरते गए कर्स भी बढ़ता रहा लेकिन कोई भी गोपन्ना को बचा कोई नहीं आने वाला इसे अच्छा तो तो अब्दुल्हसन ताना शाह से माफ के मांगे हो सकता है वो तोजे माफ कर दे लेकिन गोपन्ना कहने लगे मुझे अपने भगवान पर अटूट विश्वास है अरे मैं तो कोई कश्ट नहीं जिल रहा मेरे प्रभु श्री राम ने पहुचिए फायर सी पर पहुच करके उन्होंने कहा मैंने सुना ही गोपन्ना अब तुम्हें रामदास के नाव से पुकारा जाता है और भदराशल में तुम बहुत प्रसित हो गए। मैं तुम्हें माफ करता हूँ क्योंकि तुम्हारा जो जितना भी कर्ज दासूत सहित दो लड़कों ने आकर के चुका दिया है। उपना हरान थी सभी लोग हरान थे इतना सारा कर्ज इतना सारा धन किसे ने चुकाया। अब्दुल्हसन ताना शाह से पूछा गया तो उन्होंने कहा कि दो युवक थे। उनमें से एक अपना नाम राम बता रहा था दूसरा लक्ष्मन बता रहा था। वो कहते थे अयोध्या से आये। उन्होंने तुम्हारा पूरा कर्ज दे दिया है। अब तुम स्वतंत्र हो। तुम यहां से जा सकते हो। तुम कहो तुम्हें पिर से तुम्हें तहसील नाभ्यूत करते। पर गुपन्ना ने भगवान श्री लाम की भक्ति ही स्विकार करी। और पालकी में बिठा करके अब्दुल हसन ताना शाह को भी उन्हें उनके घर भीजना पड़ा ससम्माल। यह है भक्ति की शक्ति। अगर इश्वर पे विश्वास है और विश्वास देखो अच्छे समय में तो हर को विश्वास कर सकता है। यदि समय बुरा है और तब तुम्हारा विश्वास है तो उसे विश्वास कहते। अगर चार दिन तुम्हारे जीवन के खराब हुए तुम्हारा विश्वास उठ defendant इससे विश्वास नहीं कहते एसे भक्त Team वी नहीं कहते अगर भक्ति करनी है इस वर पर सच में शन्धा और विश्वास है तो मसीवत के समय में ही यह परिक्षा होती है उनके जीवन की ये सच्छी कहानी है, सच्छी घर्टा है, तो यदि चमतकार देखना है, तो ईश्वर पर उसकी खृपा पर विश्वास करो, चमतकार अवश्य ही दिखाई देखा, और अगर मन तुम्हारा चंचल है, मन ईश्वर में स्थिर नहीं, तो चमतकार तुम नहीं देख सका, क्योंकि अभी तुम चमतकार देखने के पात्र नहीं हो, तुम्हें वो दृष्टी नहीं है, ये तुम चमतकार देख सका, मैं समझती हूँ, जीवन में ऐसी परिस्थितियां आ जाती हैं, जहां हमें कर्ज लेके अपने जीवन को आगे बढ़ाना पड़ता है, लेकिन कोशिश करो, जितना हो सकी कर्ज से बचो, क्योंकि ये बहुत बढ़ा बोज है, जितना हो सकी करज से बचो लेकिन फिर भी कई बार पर इसके तियां एसी होती है कि हमें ऐसा करना ही पड़ता है कई बार आगे बढ़ने के लिए रिस्क देना ही पड़ता है तो इस तिती में जो उपाई मैंने आपको बदाया है उस उपायों को आप प्रयोग करें और कि बढ़ने आपको बढ़ाई है उसको स्थापित करने से आपका जीवन और मजबूत होगा आपका आत्मरिश्वास बढ़ेगा और आप अपने कार्यें में और बहतर कर सके साथ ही कहना चाहूंगी अगर आपने से किसी भी वेकी को अपनी जनम कुंडले के बारे में कुछ में जानना है आपके ग्रहें आपसे बहुत रुष्ट हैं जिसके कारण आपको जीवन में परिशानिया हो रहे हैं चाहे वो धन से संब्दित हो चाहे वो नौकरी वेपार से संब्दित हो चाहे वो शादी शुदा जीवन या शादी से संब्दित हो बच्चे या उनके करि जिद्यो कॉल का अपॉइंट में बुप करके मुझ से अथ्वा हमारे गुरुची गुरु रजनीश शिशी से अपने लिए उपाय प्राप्त कर सकते हैं उपाय जानने के लिए जो भी पीज आप से ली जाती है वो हमारे शनी पीज मंदिर के संचालन के कामाती है और जो हम बहुत से समाजी कारे करते हैं जिसे महायोक्यों का यक्यों का आयोचन किया जाता है या हम हर शनीवार हर मंगलवा जो प्रसान वित्रन करते हैं हलवे का प्रशान बाढ़ते हैं गरीबों के बीच में उसके लिए प्रयोग की जाती है जो अन्दान किया जाता है समय समय पर आप इस सभी सेवाओं में भी सयोग दे सकते हैं और अपने जीवन को बहतर बना सकते हैं आप हमारे यहां जब भी फोन करें समय का विशेज द्यान रखें सुभी 11 बज़े से शाम को 6 बज़े तक के बीच में फोन करें और संडे को फोन नहीं उठाए जाते हैं इस बात का ख्यार रखें अगर आपकी अपॉइंट्मेंट है या भीटिंग है तो केवल हो होता है लेकिन फोन कुछ दिन नहीं किये जाते हैं तो आप दिन और समय का हमेशा ही ध्यान रखें पूल करने से पहले आप सभी अपनी कर्शों से शीक्रता शीक्रत हों यही मेरी प्रात्ना है यही मेरा आशिर्वाद है आप सभी लोगों के में जैशनी किया आप अपने विवाहिद जीवन से सुखी नहीं है क्या आप पती-पत्नी के रिष्टों में दरार आ गई है क्या आपके घर की शान्ती, साज, ससुर या नंद के कारण खराब हो रही है तो आज ही 133 देशों में प्रसिद शरी मंदिर वाले परंपूज्य गुरू रजनी शरिशी जी से अपनी सभी समस्याओं का समधान जानिए अधिक जानकाली के लिए संपर्प करें अधिक जानकाई